Supreme Court ने विधेयकों को मंजूरी देने में राज्यपाल की तरफ से देरी के खिलाफ Punjab सरकार की याचिका पर Punjab के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित के खिलाफ सख्त तेवर दिखाए हैं। Supreme Court ने आज सुनवाई करते हुए कहा कि आखिर राज्यपाल सरकार से तालमेल क्यों नहीं बिठा पाते। हर बार मामला Supreme Court पहुंच जाता है, जबकि राज्यपाल को अब मामला जो है वो Supreme Court पहुंचने से पहले ही सुलझा लेना चाहिए था। और क्या कुछ कहा कोर्ट ने सुनवाई के दौरान, देखते हैं इस रिपोर्ट में। Punjab सरकार के सात बिलों को अटकाकर रखने के आरोपों पर Supreme Court ने आज सख्त टिप्पणी की है। इसके साथ ही चीफ जस्टिस DY Chandrachud की अगुवाई वाली बेंच ने कहा कि गवर्नरों को Supreme Court में मामला पहुंचने के बाद ही काम नहीं शुरू करना चाहिए। उन्होंने कहा कि सरकार और राज्यपालों को अपने विवाद आपसी चर्चा से ही निपटा लेने चाहिए। इसके अलावा बेंच ने कहा है कि गवर्नरों को भले ही विधेयकों को वापस करने का अधिकार है, लेकिन वो उसे अटकाकर नहीं बैठ सकते। Supreme Court की बेंच ने कहा कि गवर्नर चुनी हुई सरकार जैसे नहीं है और उन्हें समय पर बिलों को मंजूरी देने या फिर वापस लौटाने पर फैसला लेना चाहिए। दरअसल Punjab की आप सरकार ने Supreme Court का रुख किया है, जिसमें उसने गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित पर आरोप लगाया है कि वो सात विधेयकों पर फैसला नहीं ले रहे हैं जो उन्हें मंजूरी के लिए भेजे गए थे। Punjab सरकार ने कहा कि चार विधेयक जून में भेजे गए थे, जबकि तीन मनी बिलों को सदन में लाने से पहले ही भेजा गया था। Chief justice DY Chandrachud, JB Pardiwala और मनोज मिश्रा की बेंच ने कहा, सभी गवर्नरों को इस पर विचार करना चाहिए, वो चुने हुए लोग नहीं होते। यहाँ तक कि मनी बिलों को रोकने के लिए तो एक समय सीमा है, आखिर सरकारों को इसकी मंजूरी के लिए भी अदालत क्यों आना पड़ा। इस मामले में अगली सुनवाई Supreme Court 10 नवंबर को करेगा। तब तक गवर्नर को बताना होगा कि उन्होंने लंबित बिलों को लेकर अब तक क्या एक्शन लिया है। db live ki report.